आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार फेट घाटो काने रिक्षड समन्दी तदिकारी को दिये आवस्यक दिशा निर्देश आस्था के महापर्व छट को लेकर लोगों में उत्सा सत्रा सालों से मुस्लिम महिला मना रही है छट पर बागमती नदी में डूबा युवक मगरमच द्वारा युवक को निगलने की उड़ी अफ़ा गोली मार कर किया युवक की हत्या पुलिस ने किया चार अपराधियों को गिरफतार राशन डीलर की लापरवाही ग्रामिडो को नहीं मिल रहा राशन डीलर के घर पर ग्रामिडो ने किया जम कर हंगामा नमस्कार मैं हूँ मयूरी स्रवास्तव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी शुरू करते हैं बिहार की बड़ी खबरों के साथ देश भर में छट पर्व को ले कर जोरदार तैयारिया चल रही है और बाजारों में भी दुकानों पर खूब भीड देखी जा रही है वही सहरसा में आस्था के महापर्व को लेकर अनोखी पहल देखने को मिली और छट घाटों की सफाई रोश्नी और चेंजिंग रूम और रास्ते की सफाई को लेकर समासेवी सहरसा के शंकर चौक से 3 किलो मीटर तक डंड प्रणाम करते हुए जिलाधिकारी को आवेदन दिया वही नावादा में भी महापर्व को लेकर नवादा की मिरजापूर सूर मंदिर घाट पर खुरी नदी से जल लेने के लिए छट वरती और स्रधालों की भीड उमड रही है और इस दोरां स्रधालों नदी कुआ तलाप से शुध जल घर ले जाते हैं और इसी पानी से खरन का प्रसाद बनाते हैं लोक आस्था कि महापर्व छट को लेकर जिला अधिकारी एवं एस्पी भोजपुर ने सयुक्त रूप से जिले की भीविन छट घाटों का निरिक्षड किया और समंदित अधिकारियों को आवस्तक दिशन देश दिये ताकि कहीं भी किसी भी घाट छट ब्रतियों को ब्रत करने में कोई कटना ही ना हो कि संभावना है जहां पर ज्यादा कर लोग रहते हैं तो उन जगों पर जो एक पब्लिक बेवस्ता को दुरुस्त करने के लिए जो सुरक्षा का घेरा देना होता है खबर पश्यम चमपारण बेटिया से है जहां लोक आस्था का महापर्व छट कोले का लोगों में काफी उत्सा है वही नकर कटिया गंज नगर के बाट संख्या साथ की एक मुस्लिम महिला भी 17 सालों से छटी मया की पूजा करते आ रही है और छट पूजा के अफसर पर धर्म की दीवार तूटती दिख रही है मुस्लिम महिला ने बताये कि 17 साल से लगातार पूरी विधी विधान के साथ छट पूजा करती है और पकवान भी बनाती है खबर पश्चिम चंपारण रामनगर से है जहां लोकास्था का महा पर्व छट पूरे स्रद्धा और भक्ती भाव के साथ मनाये जा रहा है इस पर्व की पवित्रता के मद्दे नजर रामनगर में सांसा सतीष चंद्र दूबे और विधायक राम सिंग ने सभी छट घाटों की सापसफाई की अभियान का निरुक्षन किया और लोगों से शांती पूरवक्त उहार मनाने की अपील की पूरविच अमपारण जीला सहकारता परिवार के डौरा आज मानवता की मिसाल पेस करते हुए महारक्तदान शिविर का आयोजन किया गया जिसमें कारिक्रम के मुख अथिते जेले के सिविल सर्जन डौक्टर अंजनी कुमार ने फीता काट कर एवं दीब जला कर रक्तदान शिविर का शुभारम किया और उसमें पहले डोनेशन केम हम लोग और गनाइज कर रहा है जो यहां के डिस्यू साहबागीता से उनके सपोर्ट से यहां स्टाट होगा है एक बहुत ही अच्छी सुरुवात है क्योंकि जो पहले बहुत सारी दिखते आती थी जैसे कि प्रेग्नेंसी पेशेंट है पेर गरीब पेशेंट है जो बेचारे तो ब्लड खरीद भी नहीं पादेते उन लोग के लिए एक बैकल्पिक विवस्ता रेड क्रॉस के साथ यह होने वाला है और सुरू हो गया यह रगदान सिवीर का यूजन किया गया है उसमें हम लोग का सहयोग है इसमें हम लोग के डॉक डोनेट जो किया जाएगा वो सदर अस्पताल के ब्लाड बैंक में रखा जाएगा और गरीब लोग को इसको सहयोग किया जाएगा खबर मुजफर पुर से है जहां बाग मती नदी पार करने के दोरान 25 वरसी यूवक पानी में डूब गया जिसके बाद लोगों ने आशंक का जाताएग यूवक पर मगर मच्छ ने हमला कर दिया और उससे निगल गया वहीं इस घटना से लोग दहशत में हैं वहीं इस्थानी लोगों से सूचना देने पर मौके पर पहुची पुलिस मामले में च्छानबीन शुरू कर दी इधर से तीन आधि में गया है सर्वन और बाबुल और प्रिंस इधर से तीन आधि में गया हैyor् उदेन ऊधर देना उससे गया है वहाँ दस से बारे मि difर बहुद गया दो आधниц ema बच्चे लोग यह से करते हैं उसी का सिकार बते हैं इसको बनावट लोग देखते हैं यह जदे रहते हैं यह चट पर होने वाला है इस विच क्या दहसत है इसी दासा से लोग नदी किनारे छड़ कता नहीं चाहरा है जब कब से यहां घूमता है बागमती नदी में यहां बाड़े के समय से कितना साल गाता है कहां रहता था तो नवे रहता है यहां गाट पर क्या करने आया था खबर नवादा से है जहां एक बस और स्कॉर्पियो में जोरदार टक्कर हो गई और एक सड़क हादसे में दस लोग गंफीर रूप से खायल हो गए जिसमें दो बच्चे भी शामिल है बता दें इस दोरानी स्कॉर्पियो में दस लोग सवार थे जिसमें से पांच लोगों की हालत गंफीर बनी हुई है और सभी घालों का इलाज कराया जा रहा है खबर पटना से है जहां के एडिजी जीतेंद्री सिंग गंगवार ने संबोधन के दोरान कहा कि छट महापर्व को लेकर पुलिस मुख्याले के तरफ से पूरी तयारी की गई है और 36 अलग अलग कंपन लगाई गई है वहीं ड्यूटी में केंडरी पुलिस बल भी लगाई गई है इस दोरान दो सीटों के उपचुनाओ को लेकर एडिजी ने बताया कि बिहार में दो सीटों पर उपचुनाओ हो रही है और दोनों उपचुनाओ सीटों के लिए परियापत संख्या में केंडर और डीएसपी का पद भी स्विक्रित हो गया तो आप वो कारवाई भी हो रहे हैं रेंज लेवल पर भी वबस्ता बढ़ाई जाएगी और आर्थिक अपराद इकाई इसकी अभी तक नोडल लिकाई है तो नोडल लिकाई के द्वारा अगर साइबर थाना का प्रपोजल एक को रॉंदिया और इस घटना में एक यूवक की घटनास तल पर ही दर्दनाक मौत हो गई और दूसरा यूवक गंभी रूप से घायल हो गया जिसे इलाज के लिए स्थानी लोगों ने इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया वही मौके पर पहुची पुलिस ने मिर अधर से गाड़ी आ रही है और यह लोग गाड़ी के अंदर चले गया और यही घटना हुआ है एक धायल है और यह एस्पोर्ट डेट हों क्या है खटना हुआ हाईवा डंपर से है खबर रोहतास से है जहां जिले के डेहरी मुफसल थाना शेतर के जमुहार गाउं के पास एक यूवक की गोली मार कर हत्या कर दी गए जिसके बाद इस मर्डर कांड को रोहतास पुलिस ने काफी गम भीरता से लेत हुए हत्या में शामिल अपराधियों की गिरफतारी के लिए एसपी के नेतरुत में डेहरी मुफसल थाना एवं अन पुलिस पदाधिकारी और कर्मियों की SIT टीम का गठन किया और मामली की जा पूर्प से पैसे के विवाद को लेकर के सासरा मुफसल थाना चेतर के कंचन पूर्प गाओं के दो व्यक्तियों की बीच में भरावली गाओं में ठाकुर बाडी में दक्षिड स्वर्गी विश्नुदेव सिंग के घर में श्री विश्नुदेव हेल्थ केर सेंटर का शु इविर का आयोजन किया गया जिसमें मधू में और ब्लेट प्रेशर, कोल्ड इस्टोन एवं पेट की अन बीमारियों का नेशुल्क इलाज एवं दवा का वित्रण किया गया। उनको मधू में जिनको डेविती जी गोला जाता है, मधू में हुआ, कॉलेश्टर हुआ, बलट पेसर हुआ, हिर्दय रोग हुआ, क्याकातेंस को लिवर हुआ, इस सब की जो निस्टुल को सिवधा उपलब दे है। इस सुल्क सिविर लगाया गया है, जिसमें डेर सौ की संख्या में मरी जाए है, और अब देख सकते हैं भीर हैं डेर सौ की. मेडिकल साइन्स से MBPS की डिग्री प्राप्ट किया हूँ, इसके बाद मैं स्री नारायन मेडिकल कॉरलेट में डॉक्टर के लिए डॉक्टर हूँ. मेरे दादा जी स्री स्री विश्नुदे परसाथ सिंग का शपना था कि वो अपने कौंग भाडोली धगजडी में एक मेडिकल विवस्था का लाटन करें। इस तरह डीलर की गुंडागर्दी चल रही है लेकिन इस मामले में आधिकारी संग्यान नहीं ले रहे हैं। अगला मेना रासन मिला है ना तुर का पुझाम अगला मेना रासन मिला है। अगला मेना रासन मिला है ना अगला मेना तिपा जला है। तिपा देलकोल बचाई लोले देला है। तो रासन नहीं देलके। रासन कटता है और यहां पे जो उसना चाबल के बोलके यहां पे अरवा चाबल मिलता है उसना चाबल नहीं देता है। अगला मेना का रासन नहीं दिया है। अगला मेना का फिंगर ले लिया रासन नहीं दिया है। और फिर से फिंगर मंगता है और बोलता है तब रासन देंगे। फिंगर ले लिखोच एक मेना तू रासन नहीं देंगे। यह तरो भी पज़िए दोफारा अख एर्व फिंगर लेख तब रासन देशे इस हमिरा आज़ह के लूट रासन नियुट नहींची पर अब आज़ंचेट नियमात नियां आज़े अफिंगर देली दोचे नियां जर्वारा कॉंचे पुलिस के प्रती बिश्वास जीतने वा संपर्क कड़ी को मजबूत करने की पहल की गई और छट समागरी लेने के बाद ब्रतियों ने स्पी की साराहनी कार की प्रसंसा करते हुए आशिरवात भी दिया वितर नहीं आये समागरियों का इंतिजान करके हम लोगों ने जो है ऐसे 2300 बिश्वतमंद परिवारों को यहां पर आज हम लोगों ने पूजा समागरी वितरन करने का विश्य किया था जिसमें कि आज इसकी शुवर खायना पुर्थाने में हुई है इसे से विसले में हम लोग यहां आये और छट माता की पूजा के समागरी चोंगा लोगों को बिश्यों नालंदा की सैदपूर गाउं में बेखौप को गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया मृतक बिजली भी भाग में जॉब करता था और छट की छुटी में गाउं आया हुआ था परजनों ने बताया कि काफी खोजबीन के बाद गाउं के खंदा में उसका शो मिला तो वहीं घटना की सूचना मिलते ही नालंदा के सांसद कौशेल कुमार अस्पताल पहुचे और परजन से घटना की जानकारी लिए उन्होंने बताया कि अपराधियों की गिरफतारी के लिए पुलिच छापे मारी कर रही है जल्द ही मामले का खुलासा कर लिया जाएगा साथी साथ तेलहाडा थाना प्रभारी ने बताये कि गोली मार कर यूवक की हत्या की गई है शवका पोश्ट मार्टम करा पर जनों को सौप दिया गया है जल्द ही पूरे मामले का खुलासा कर दिया जाएगा बिहार थाना के शेखु रखाँ में बजुबाटम कर दाएगा पतना में जौग कर दाएगा जुबाटम कर दाएगा जुबाटम को सौप दो लड़का दोस्ट को साथ लगा है आजा जंदे कमा ख़ब रुआ आवाज रुआगा बिहार की खबरों में इतना ही देजबुना की तमाम खबरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार